आलसी तोते एक घनी जंगल में एक पीपल के पेड़ पर एक तोतों का जुन रहता था। शिकारी कभी उन्हें पकड़ता तो कभी उनके बच्चे ले जाता। इसलिए एक दिन उन्होंने दूसरी जगे जाने का फैसला किया। उन्होंने दूर एक तार का पेड़ खोज लिया। ये पेड़ बहुत उचा होने के कारण शिकारी का उस पर चड़ना मुश्किल था। जुन के मुखिया ने सभी तोतों को घोसले बनाने का काम शुरू करने के लिए कहा। सभी तोते नई जगे को देखकर बहुत खुश हुए। और खुशी के मारे चहकने लगे। लेकिन मुखिया सावधान था और अब भी उस नई जगे की जाच कर रहा था। अचारक उसने उस पेड के पास एक छोटी लता को देखा। उसने सभी तोतों को नीचे बुलाया। जल्दी नीचे आओ, इस पेड के पास जो लता है उसे अभी निकालना होगा। सारे तोते गोंसलों में आराम कर रहे थे। वो अपने गोंसलों से ही नीचे उगी उस लता को देखने लगे और कहने लगे। मुखिया जी, आप यूँ ही चुनता कर रहे हो। ये चोट इस लता हमारा क्या भीगड़ेगी। मुखिया उनको उस लता को निकालने की आवश्यक्ता समझाने लगा। आज ये लता नाजुक है। उसे निकालना आसान है। लेकिन वो हमेशा इतनी ही नहीं रहेगी। कुछ दिन बाद वो बड़ी साक्त रस्ती की तरह बन जाएगी। इसे अभी निकालना होगा। आगे जाकर ये शिकारियों का पेड़ पर चड़ने का साधन बन जाएगी। वो असानी से घोस्नों तक पहुचेंगे और अनर्थ हो जाएगा। सारे तोते आराम से घोस्लों में बैठे थे। वो अपने मनोरंजन में रुकावट नहीं चाहते थे। मुख्या की बात वो रोज अगले दिन पर टालते रहे। टालते टालते तोतों ने उस लता को बढ़ने दिया। कुछ दिनों बाद लता बढ़कर मजबूत बन गई। अब तोतों ने उसे निकालने की कोशिश की। पर वो उसे नहीं निकाल पाए। एक दिन जैसा मुख्या ने कहा वैसा ही हुआ। एक शिकारी वहाँ आया। उसने उस मजबूत लता को देखा। उस लता की सहायता से वो बहुत आसानी से पेड़ पर चड़ गया। पूरे जुन की आँखों के सामने वो उनके गोंसलों से सारे बच्चों को निकाल कर ले गया। सारे तोते सिर्फ देखते रह गये और कुछ नहीं कर पाए। इस घटना के बाद सारे तोते वो पेड़ छोड़ कर चले गये। अपने मुखिया की बात न मानने पर वो बहुत पच्चताने लगे। पर अब बहुत देर हो चुकी थी। छोटी छोटी बातों पर भी ध्यान देना आवश्यक होता है।